आप सभी का स्वागत है मेदी किचन में आज हम आपके लिले आए हैं मग पिज्जा रेसिपी बट हम ये पिज्जा बाउल में बना रहे हैं और गाइस ये बहुत ही टेस्टी लगता है सिर्फ दो मिनट में ही ये रेसिपी रेडी होती है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद है तो प्लीज गाइस मेरे वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे सेयर करना बिल्कुल भी न भूले आए स्टार्ट करते हैं कब पिज्जा बनाने के लिए हमें चाहिए मैदा ऑईल रही पिज्जा हर्प्स चिली फ्लैक्स वन फोर टेबल स्प अब आज सकता है कि नसार दूद चीज रेड रेड सिम्ला मिर्च भारा सिम्ला मिर्च और प्याज तो सबसे पहले हम एक बाउल ले लेते हैं इसमें हम थ्री टेबल स्पून मैदा लेंगे इसमें हम वन टेबल स्पून ऑईलेट करेंगे तू टेबल स्पून हम इसमें कर्ड यूस करेंगे दही यानी की और यह हमारा वन फोर टेबल स्पून बेकिंग सोडा वन पिंच बेकिंग पाउडर और वन पिंच सॉल्ट अच्छे से हम इनको मिक्स कर लेंगे और जवरत के साब से हम इसमें मिल्क एट करेंगे बहुत ही जन्दी यह बनता है पिज्जा सिफ दो मिनट की रेसिपी है यह थोड़ा सा दूट और एट करेंगे अच्छे से इसको फेपना है एक भी लंच इसमें ना रहे है आपको इतना ही थिक रखना है से तो फ्रेंड्स अब हम इसके पोटिंग करेंगे स्पॉसर्स की अब हम इसमें ऊपर से सेर्वान चटनी स्प्रेट करेंगे इसको अच्छे से आपको फेलाना है चारो तरफ इस डो के ऊपर इसके बाद अब हम इसमें अपनी वेजिटेबल्स देकोर इट करेंगे ग्रेन सिंबला मिर्च रेड सिंबला मिर्च बहुत ही टेस्टी लगता है यह बहुत ही छट से बनने वाला रेसिपी है यह अब हम इसमें उपर से अपनी चीज मोजरेला चीज एड़ करेंगे आपको जैसा चीजी पसंद हो उससे सबसे आप चीज डादिए और यह और इगैनों उपर से मैंने एड़ किया चिली फ्लैक्स उपर से आप इसमें स्प्रिंकल कर दीजे और अब आप इसे एक से देर मि मैंने माइक्रोवेब को पहले से प्रिहीट कर लिया है अब हम इसको दो मिनिट के लिए माइक्रोवेब में सेट कर देंगे देखे हमारा पिज़ा बनकर रेड़ी हो रहा है किस तरह से उपर आ रहा है बहुत ही टेस्टी रगता है यह कितना टेस्टी दिख रहा है यह महुत ही चीज़ी है अब हम इसे निकाल लेंगे खेंस हमारा पिज़ा बनकर रेड़ी है और यह बहुती टेस्टी लगता है ये देखे एकदम एकदम चीज़ी आ और दो मिनट में पकने वाला पिज़ा जबी भी खाने का वन हो आप इस तरह से एकदम पिज़ा रेडी कर सकते हैं आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो प्लीज एक बार ये रेसिपी ट्राइए जरूर कीजेगा बाबा गाइस टेक केर